नमस्कार, आप देख रहे हैं livelagatar, मैं हूं अरुण कुमार। अभी हम गढ़वा जिले के रंका अनुमंडल मुख्यालय में मौजूद हैं। हम आज बात करने वाले हैं भारतीय जनता पार्टी के रंका अनुमंडल मुख्यालय में मौजूद हैं। पार्टी के सबसे वरिष्ठ कहें जिला अध्यक्ष, यानी गढ़वा के दो बार जिला अध्यक्ष रहे, ऐसे शख्सियत की नाम बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में उस समय से हैं जबकि जनसंघ भी नहीं बनी थी। हम बात करें तो उन्नीस सौ चौंसठ से ही पार्टी के मेंबर थे। उसके बाद दो बार गढ़वा जिले के अध्यक्ष का भी इन्होंने पद संभाला। उसके बाद प्रदेश कमेटी में मंत्री का भी इन्होंने पद संभाला। वहीं साथ ही आज हमारे साथ बात करने वाले हैं डॉक्टर अलख निरंजन सिन्हा जी हमारे साथ हैं और खुद हम इन्हीं से बात करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपको लगातार। क्या कहेंगे?
भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का एक सपना था कि हमारी पार्टी का सरकार कब बनेगा। प्रदेश में तो सरकारें बनती रही, बिगड़ती रही, लेकिन हम लोग का लक्ष्य प्रदेश नहीं, हम लोग का लक्ष्य केंद्र था। और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का यह संकल्प कि लक्ष्य तक पहुँचे बिना पथ में पथिक विश्राम कैसा, और जीतोड़ पर परिश्रम किया भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने और लक्ष्य की प्राप्ति हुई। चौहत्तर में केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। सरकार तो पहले भी बनी थी अटल जी के नेतृत्व में, लेकिन वह मिली-जुली सरकार थी जो स्वतंत्र रूप से पार्टी के उद्देश्यों को पूरा करने में हिचकिचाती थी। इस वजह से जब यह सरकार बनी तो बिल्कुल स्वतंत्र रूप से यह सरकार बनी और भाजपा के सिद्धांतों को पूरा करने के लिए इसने अपने संकल्प के साथ आगे बढ़ने का संकल्प लिया।
इसमें मैं और जानना चाहेंगे, आप दो बार गढ़वा जिले के जिला अध्यक्ष का भी पद संभाला है, प्रदेश कमेटी में मंत्री का भी आपने पद संभाला है, सर क्या कहेंगे?
हम जिलाध्यक्ष यहाँ पर थे, गढ़वा जिला का प्रथम जिलाध्यक्ष, लगातार दो टर्म। और हम लोग के पार्टी में यह नियम है कि कोई भी अधिकारी दो वर्ष, दो टर्म से अधिक नहीं रह सकता है। तब हम दो टर्म के बाद छूट गए यहाँ से और हमको प्रदेश कमेटी में ले लिया गया। प्रदेश कमेटी में बहुत दिनों तक रहे। फिर 2005 में हमको प्रदेश में मंत्री बना दिया गया। और जब हम प्रदेश में मंत्री बने तो प्रदेश मंत्री बनने के साथ साथ मुझे एक अलग दायित्व दिया गया। मुझे पलामू जिला का, पलामू विभाग का प्रभारी बना दिया गया, जिस जिसके विभाग में चतरा, लातेहार, पलामू और गढ़वा आता है। ये चारों जिलों के प्रभार में मैंने रहा दो साल तक। मैंने देखा अपनी क्षमता के अनुसार जितना हो सका मैंने पार्टी के विस्तार के लिए काम किया। गढ़वा जिला के अध्यक्ष रहते हुए मैंने गढ़वा जिला को धुरकी से लेकर के स, ये भंडरिया तक और इस क्षेत्र में अगर कहें तो रमकंडा से लेकर के और केतार तक मैंने अपने टीम के साथ घर, गढ़वा जिला को प्रत्येक पंचायत में घर घर तक पहुँचाने का प्रयास किया और उसमें बहुत हद तक हमको सफलता भी मिली। उसी सफलता का श्रेय हुआ कि उन्नीस सौ इक्यानवे में ही यहाँ से हमारे सांसद जीत करके पार्लियामेंट पहुँचे।
कौन थे उस वक्त सांसद?
श्री अथी रामदेव राम जी।
जी।
उसके बाद छियानवे में फिर चुनाव हुआ। यहाँ से सांसद के रूप में ब्रजमोहन जी को खड़ा किया गया। ब्रजमोहन जी आए और कार्यकर्ताओं ने लगन के साथ काम किया। ब्रजमोहन जी यहाँ से फिर चुनाव जीते। होगा आप लोग को कि एक वोट से सरकार हमारी गिर गई थी केंद्र की, अटल जी की। इसके चलते फिर चुनाव में जाना पड़ा और तीसरी बार भी ब्रजमोहन जी यहाँ से चुनाव जीते।
जी।
हम इसके बाद हम तो प्रदेश में पहुँच गए थे, लेकिन हमको कहीं कहीं दायित्व दिया जाता था जिला में भी। चौहत्तर के चौरानवे में, इसके पहले तो मान लीजिए उनहत्तर में हम यहाँ के मंडल अध्यक्ष बने जनसंघ के।
जी।
मंडल अध्यक्ष बने तो उस समय चिनिया और रमकंडा अलग अलग प्रखंड नहीं बना था।
जी।
ये रंका, रमकंडा, चिनिया एक ही में था और हम जनसंघ के अध्यक्ष बने और उसी समय जनसंघ काल में ही जनसंघ के टिकट पर यहाँ से गोपीनाथ सिंह जी चुनाव जीत करके विधानसभा में पहुँच गए और कुछ ही दिनों के बाद वो मंत्री भी बने जनसंघ के ही।
जी। जी।
फिर इकहत्तर में जब यहाँ पर लग गया इमरजेंसी, उसके बाद फिर इमरजेंसी में कहीं चुनाव हुआ नहीं और इस बीच में सभी पार्टियाँ अलग अलग विचार के रहने लगे, रहने वाले एक मंच पर आने की कोशिश करने लगे और उसमें छिहत्तर सतहत्तर में एक सोच बना कि भाई अभी इंदिरा गांधी के इमरजेंसी के खिलाफ देश को बचाने के लिए सभी विपक्षी पार्टियों को एकजुट हो जाना चाहिए और तब जनता पार्टी का निर्माण हुआ और जनसंघ का विलय उसी जनता पार्टी में हो गया।
जी।
बखूबी हम लोगों ने दिल से जनता पार्टी में काम किया। उन्नीस सौ सतहत्तर के चुनाव में जब नौ राज्य में अभूतपूर्व सफलता मिली जनता पार्टी को, नौ राज्यों में झाड़ू की तरह बाहर दिया गया। नौ राज्य में कांग्रेस को एक भी सीट नहीं मिला और यहाँ से जनता पार्टी काफ़ी भारी बहुमत से केंद्र में सरकार बनाई, मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने। हम लोग जनता पार्टी में भी रहे तो समर्पण के दृष्टिकोण से काम किया, लेकिन इसी में कुछ सोशलिस्ट के विचारधारा के लोगों के मन में खलबली दूसरे तरह की पैदा हुई कि भारतीय जनता पार्टी के लोग ज़्यादा सरकार पर हावी रहना चाहते हैं, तो उन्होंने एक नया सी गुफा छोड़ दिया कि ये जनसंघ घटक वाले लोग जो शामिल हैं, ये दोहरी सदस्यता इनकी चल रही है। ये संघ के भी सदस्य हैं, आरएसएस के, और जनता पार्टी के भी सदस्य। ये दोहरी सदस्यता नहीं चलेगी। भारतीय जनता पार्टी जो जो संघ के लोग थे, जनसंघ के लोग, इसको नहीं पचा पाए और वो अलग हो गए तुरंत। अलग होकर के वही छः अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई और तब से भारतीय जनता पार्टी अपने लक्ष्य पर चल रही है। 2022 का चुनाव भी समाप्त हुआ है उत्तर प्रदेश का, और हमें गर्व, ये कहने में गर्व महसूस हो रहा है कि आज सिर्फ ज़िले, ये देश की ही नहीं, भारतीय जनता पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है। और इससे भी ज़्यादा गर्व और है इस बात का कि सारे नेताओं को पछाड़ करके हमारे नरेंद्र भाई मोदी जी आज विश्व नेता बन गए हैं और इन्होंने एक नंबर में सारा अपना हासिल कर लिया है व्यक्तित्व, और विश्व में एक नंबर के नेता में इनका नाम चल रहा है। इनके पीछे वार्डन हो गए हैं बल्कि, जो छः नंबर पर हैं। तो इस बात का गर्व है हम लोगों को कि भारतीय जनता पार्टी तो एक नंबर की पार्टी है ही विश्व की, और हमारे नेता भी एक नंबर के हैं।
आज आप गढ़वा जिलों को कैसे देख रहे हैं, पार्टी की अगर मजबूती की बात करें?
देखिए, संगठन के दृष्टिकोण में तो संगठन में बहुत काम करना पड़ता है। अब लोगों को दायित्व तो मिलता है, सब कोई अपनी क्षमता के अनुसार काम करते हैं। किसी में क्षमता कम होती है, किसी में अधिक, ये कोई सोचती की बात नहीं है। फिर भी गढ़वा जिला के सारे कार्यकर्ता एकजुट हैं, समर्पित होकर के पार्टी के लिए कार्य कर रहे हैं। और आज गढ़वा ज़िले में कम से कम कुछ है चाहे नहीं, एक विधायक तो हैं भानु प्रताप जी, भारतीय जनता पार्टी के। हम लोग बहुत छोटे मत से यहाँ चुनाव हार गए, जिसका टीस बहुत हम लोगों के मन में है। ये चुनाव हम लोग हारने वाले नहीं थे।
लेकिन कुछ हम अपनी कमज़ोरी कहेंगे, कुछ अपने दायित्व का कमज़ोरी कहेंगे कि हम लोगों ने समय को ठीक से समझा नहीं और हमको ये सीट लूज होना पड़ा। और एक बात और मैं बता देना चाहता हूँ, पार्टी के नेता जो भी आते हैं चुनाव लड़ने के लिए, चुनाव में उनकी हार नहीं होती है, हार जाता है कार्यकर्ता, जो पाँच बरस तक अपने खून पसीने से पार्टी को सींचता है और पाँच बरस के बाद जब उसके हाथ कुछ नहीं लगता है तो उसको मुरझाए जैसा लगता है। तो नेता तो फिर अपना रास्ता खोज लेते हैं, लेकिन पार्टी का कर्ता मायूस रह बन कर के रह जाता है ना।
बिल्कुल।
इसको महसूस करते हैं कि नहीं?
क्या संदेश रहेगा यहाँ के कार्यकर्ता हों आपके गढ़वा ज़िले के, उन लोगों के लिए क्या संदेश रहेगा आपका? बहुत सीनियर भी हैं आप, वरिष्ठ।
मेरा संदेश तो यही रहेगा कि मैंने पार्टी के लिए अटूट बन करके निरंतर पार्टी के पक्ष में काम करते रहिए। पार्टी के लिए समझ, आप हमेशा ये सोचिए कि हम पार्टी को क्या दें,
बिल्कुल बिल्कुल
ये सोच होना चाहिए।
बिल्कुल।
और
आपके पीछे की वो भी कहानियाँ हैं कि जब आप स्कूल से भागकर शाखा में चले जा, जाते थे, क्या है कहानी ज़रा बताइए।
शाखा हमारी लगती थी गुरुद्वारा के मैदान में डाल्टनगंज। उस समय हम बाल स्वयंसेवक थे और हम लोगों के मुख्य शिक्षक थे उस समय अवध बिहारी शरण जी। तो एक बार जो शाखा में चला जाता है, फिर वो बहुत कोशिश करने पर भी अपने को उससे अलग नहीं महसूस कर पाता है और कर ही नहीं पाता है। उसका सोच जो है सो हमेशा, चूँकि शाखा जो है सो हमेशा राष्ट्र निर्माण की बात सोचती है और राष्ट्र के प्रति प्रेम किसको नहीं होगा, सभी लोग को राष्ट्र के प्रति प्रेम होगा। और राष्ट्र के प्रति प्रेम इतना उत्कल होता है संघ के लोगों में, जनसंघ के लोगों में, भाजपाइयों में राष्ट्र प्रेम कूट कूट करके भरा हुआ है, जिसका प्रतिक्रिया होता है कि विरोधी इनको दूसरे नज़र से हम लोग को देखते हैं, लेकिन उनकी विरोधी नज़र को हम लोग नज़रअंदाज करते हैं और अपने लक्ष्य पर चलते हैं। हम लोग का लक्ष्य है। हमने कहा कहा भी एक छोटी सी कविता भी आपको सुनाए कि लक्ष्य मेरा क्या है।
जी।
मेरा लक्ष्य सीधे संघ का है। हे जन्मभूमि भारत, हे कर्मभूमि भारत, हे वंदनीय भारत, अभिनंदनीय भारत, महिमा महान तू है, गौरव निधान तू है, तू प्राण है हमारी, जननी समान तू है, तेरे लिए जिएंगे, तेरे लिए मरेंगे, तेरी जन्म जन्म भर साधना करेंगे, आराधना करेंगे। जिसका मुकुट हिमालय जग जगमगा रहा है, सागर जिसे रतन की अंजलि चढ़ा रहा है, यह देश है हमारा, ललकार कर कहेंगे, इस देश के बिना हम जीवित नहीं रहेंगे।
ये हमारे चाहे भाजपा के कार्यकर्ता हों या हमारे संघ के स्वयंसेवक हों, ये इनके मन की यही भावना है, राष्ट्र प्रेम की भावना से ओतप्रोत है। आज इस भावना पर ही देश में इतना ज़बरदस्त बहुमत मिल रहा है हम लोग को। दो तिहाई बहुमत से हमारी केंद्र में सरकार बनी। इसी भावना के तहत कि राष्ट्रभक्ति से ओतप्रोत यह दल है और इसके लोग राष्ट्र के सिवा दूसरे तरफ़ कुछ सोचते नहीं हैं। पहले सर्व सर्व प्रथम इनके लिए राष्ट्र है, उसके बाद कुछ है।
सर, अंतिम आपसे हम करना चाहेंगे पार्टी के स्थापना दिवस पर दो शब्द। पार्टी के स्थापना दिवस।
हम तो अपने स्थापना दिवस पर अपने कार्यकर्ताओं को संदेश करेंगे, आह्वान करेंगे कि जहाँ भी हो, जिस पद पर आप हो, उस उस पद पर अपने पद के अनुसार जितना समर्पित होकर के कार्य करो, भारतीय जनता पार्टी को इससे और आगे बढ़ाओ और भारतीय जनता पार्टी का परचम लहराओ ज़िले में। यही हमारी, हमारा संदेश है अपने भाजपा के कार्यकर्ताओं से।
Thank you sir. तो हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के गढ़वा जिला के प्रथम जिला अध्यक्ष अलख डॉक्टर अलख निरंजन सिन्हा जी बात कर रहे थे। साफ तौर पे आपने सुना कि किस तरह से इन्होंने बोला है कि भारत के प्रधानमंत्री वर्ल्ड के नेता उभर कर सामने आए हैं, इसलिए हर एक कार्यकर्ता को कड़ी मेहनत और लगन के साथ पार्टी में काम करनी चाहिए। वहीं भारतीय जनता पार्टी के स्थापना दिवस पर इन्होंने शुभकामना दी। बहुत सारे लगातार न्यूज़ से इन्होंने बात किया है। livelagatar गढ़वा से मैं अरुण कुमार।